दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 5 अगस्त की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने इंस्टाग्राम पर प्रतिबंध लगाया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में यूपीआई से लगातार तीसरे साल कितने लाख करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 20 लाख करोड़ का, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने विमान रखरखाव, मरम्मत और ओवरहालिंग में कितने प्रतिशत एफडीआई को मंजूरी दी है? क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर रहेगा दोस्तों 100% की, यानी कि C is the right answer. Question number three है, हाल ही में कहाँ अंगदान जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नई दिल्ली, यानी कि B is the right answer. Question number four है, हाल ही में डैनियल सेजलिनिक का निधन हुआ है, वे कौन थे? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा ये फिल्म निर्देशक थे, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र की आर्थिक और सामाजिक परिषद का अध्यक्ष चुना गया है? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बॉब राय को, यानी कि B is the right answer. अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, इसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए बारकोड लेना है तो इसी नंबर पर आप हमें मैसेज करके बारकोड भी ले सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में I R D A I ने H D F C life पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर रहेगा दो करोड़ रुपए का, यानी कि C is the right answer.
क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस राज्य विधानसभा ने खनन खनिजों पर उपकर लगाने संबंधित विधेयक पारित किया है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा झारखंड, यानी कि B is the right answer. Question number आठ है, हाल ही में जुलाई माह में जीएसटी संग्रह कितने प्रतिशत बढ़कर 1.82 लाख करोड़ रुपए पहुंच पहुंचा है? क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर रहेगा दोस्तों 10.3 प्रतिशत बढ़ के, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में श्री राम कैपिटल को एआरसी लॉन्च करने के लिए किसकी मंजूरी मिली है? राइट आंसर रहेगा आरबीआई की, यानी कि ए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में कौन मुक्केबाजी में भारत के सबसे कम उम्र के ओलंपिक रेफरी बने हैं? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कबिलन साई अशोक, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में कौन आईसीएआर सीएमएफआरआई के निर्देशक नियुक्त हुए हैं? राइट आंसर रहेगा डॉक्टर ग्रीसन जॉर्ज, यानी कि right answer is C. Question number बारह है, हाल ही में भारत में एलएनजी का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन बना है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ में, और ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। केवल 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स हम कवर कर लेते हैं। और बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अमेरिका, यानी कि A is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में सड़कों से आवारा कुत्तों को हटाने के लिए किसने नरसंहार कानून पेश किया है? राइट आंसर रहेगा तुर्की ने, यानी कि A is the right answer. Question number fourteen है, हाल ही में भारत सरकार ने गुजरात जामनगर में डब्ल्यू एच ओ के वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र के लिए डब्ल्यू एच ओ को कितनी धनराशि प्रदान की है?
राइट आंसर रहेगा 85 मिलियन डॉलर, यानी कि C is the right answer. Question number 15 है, हाल ही में जी ट्वेंटी संगठन ने किस देश के अरबपति कर प्रस्ताव को स्वीकार किया है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्राजील, यानी कि D is the right answer. Question number 16 है, हाल ही में भारत सरकार ने गुजरात में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वियतनाम, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, हाल ही में भारत में पहली बार नाइट स्ट्रीट रेसिंग कहाँ आयोजित होगी? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चेन्नई, यानी कि B is the right answer. Question number 18 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना शुरू की है? राइट आंसर रहेगा झारखंड, यानी कि A is the right answer. Question number 19 है, कौन सा राज्य 8000 चाय जनजाति कलाकारों के साथ एक भव्य झूम झुमुर नृत्य प्रदर्शन का आयोजन कर रहा है? राइट आंसर रहेगा असम, यानी कि D is the right answer. Question number 20 है, किस संस्था ने दो स्वदेशी स्वास्थ्य देखभाल तकनीकों को उद्योगों को सौंप दिया है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आईआईटी दिल्ली, यानी कि C is the right answer. ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, ग्लोबल एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका सही उत्तर मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, सर्वोच्च न्यायालय में किस भाषा का प्रयोग होता है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताइए। इसका आंसर अभी पाँच सेकंड में आपको पता चल जाएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा, देखिए सर्वोच्च न्यायालय में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग होता है, तो राइट आंसर बी रहेगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में विश्व शिल्प परिषद द्वारा किस शहर को विश्व शिल्प शहर का नाम दिया गया है? तो राइट आंसर इज श्रीनगर, तो बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा।
देखिए, अगर आप लोगों ने किसी भी एग्ज़ाम के लिए टेस्ट सीरीज लेनी है तो Only Top Study App को ज़रूर विजिट कर लेना। इस ऐप में आपको बहुत अच्छे से टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और बहुत ही कम प्राइस में। थ्री थाउजेंड जो हमारे टेस्ट हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए लेना चाहेंगे तो सबके लिए अलग-अलग हैं, पर तीन हज़ार के प्राइस है ओनली थर्टी नाइन रुपीज़, क्योंकि अभी लॉन्च हुए हैं तो अभी सबसे कम प्राइस है, प्राइस थोड़े दिन में बढ़ जाएंगे। PDF के प्राइस अभी हमारे वन सेवेंटी ही चल रहे हैं, इसको भी थोड़े दिन में बढ़ाया जाएगा। तो आप लोग इस PDF को भी ले सकते हैं जिसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। PDF का पेमेंट दो तरीके से किया जा सकता है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या तो लिंक से कर लीजिए, या फिर हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे बारकोड मिल जाएगा, जब आप मैसेज करेंगे तो बारकोड से भी पेमेंट हो जाएगा। PDF अगर आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।